नमस्कार सभी स्टूडेंटों को। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रेजिस्टेंस के बारे में और रेजिस्टेंस में सीरीज PARALLEL SOLUTION के बारे में। तो हम रेजिस्टेंस का सीरीज और PARALLEL SOLUTION कैसे करते हैं, काफ़ी क्वेश्चन ये कंपटीशन के पेपर में आते हैं, तो आज इसी को हम करना सीखेंगे। इसको देखो सीखने के लिए हमें क्या है कि दो बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले कि हमें सीरीज का फॉर्मूला क्या होता है टोटल रेजिस्टेंस का, इस तरीके से, और पैरेलल का फॉर्मूला क्या होता है। ये दो फॉर्मूला हमें याद सबसे पहले रखना है। वन अपॉन आर टी होता है ये, R one plus R two और आर थ्री आगे तक चलता है। ये दोनों फॉर्मूलों से हमें कॉम्बिनेट कराना है, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या होगा कि कोई सी भी एक प्रॉब्लम होगी और रेजिस्टेंस की, उसको हम सॉल्व करेंगे। तो उसको कैसे सॉल्व करते हैं ये टेक्निक आपको आना चाहिए जो है। काफ़ी बार ये क्वेश्चन आते हैं। इसके लिए मैं आपको दो क्वेश्चन है उनको सॉल्व करके बताऊंगा। जैसे एक ये सिंपल वाला है, ये मैंने अभी लिया, ऐसा क्वेश्चन काफ़ी बार आता है। ये वाला, ये क्या है, सीरीज ऑफ पैरेलल रेजिस्टेंस लगे हैं और कभी इसका पूछा जाए कि इसकी वैल्यू क्या है। तो जैसे मान लीजिए दो रेजिस्टेंस इसका है, दो इसका है, दो इसका है। तो सबसे पहले क्या होता है कि हम इनपुट कहाँ से कर रहे हैं उसको देखते हैं और उसके बाद यहाँ से चालू करते हैं कि सीरीज में है रेजिस्टेंस या समांतर में। तो हम कैसे ज्ञात करेंगे ये देखा जाए तो दोनों रेजिस्टेंसों को क्या है, ये सीरीज है, तो दो और दो क्या हो जाता है भाई, ये चार हो जाएगा जो है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इस तरीके का ये डायग्राम बन जाएगा, ये चार वैल्यू हो जाएगी, ये दो। अब ये दोनों किस में हो चुके हैं, पैरेलल में। तो जैसे ये पैरेलल में होंगे, दो और चार को हम पैरेलल में सॉल्व करना पड़ेगा। पैरेलल का सॉल्व के लिए हमको ऐसे करना पड़ता है, वन अपॉन और one upon R two, one upon four one plus two, इसको आप सॉल्यूशन करोगे तो ये आपके पास आ जाएगा इस तरीके का, ये टू आ जाएगा और ये हो जाएगा थ्री अपॉन फोर, और इसको पलट दोगे तो फोर अपॉन थ्री हो जाएगा, यानी ये आ जाएगा आपका वन पॉइंट कुछ आ जाएगा। तो ऐसे इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये थी एक छोटी सी प्रॉब्लम। अब हम चलते हैं एक बड़े सवाल पे कि इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं। इस प्रकार के सवालों में देखें, हमारे पास एक सवाल है, ये ग्राफ दिया गया है, इसमें आठ रेजिस्टेंस लगे हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। इसकी प्रॉब्लम अपन को सॉल्व करना ये बिल्कुल इजी है, स्टेप बाय स्टेप करेंगे हम इसको। सबसे पहले हम जहाँ से इसको इनपुट करते हैं उसके जस्ट लास्ट में देखते हैं और कोई से भी दो रेजिस्टेंस को चेक करते हैं कि ये सीरीज में है कि समांतर में, ठीक है। तो सबसे पहले हमने इन दोनों रेजिस्टेंसों को सॉल्व किया। तो यहाँ पे आप देखोगे दो और चार को सॉल्व किया तो ये छः हो गया जो है, ठीक है। ये पहला स्टेप हो गया, कुछ नहीं किया इसमें। तो आप इसको और इसको देखोगे एक रेजिस्टेंस हमारा कम हो गया, जैसे ये दो थे ना, इनको सीरीज में सॉल्व करके ये कम हो गया, ठीक है। अब अपन को करना क्या है कि इन दोनों को सॉल्व करना है, तो इन दोनों को थ्री और थ्री को, तो फिर से ये सिक्स हो गया। तो ये जो स्टेप है वो दूसरा है, ये भी आपको इजीली समझ में आ गया होगा। अब क्या करना है कि ये रेजिस्टेंस और ये रेजिस्टेंस छः और छः दोनों को जब हम पैरेलल में सॉल्व करेंगे तो ये वाली कंडीशन प्राप्त होगी, ये तीन हो जाएगा। बकाया रेजिस्टेंस हमारे जहाँ के त्यों लिखे रहेंगे। उसके बाद इसको और इसको सॉल्व करना, तो ये किस में है भाई, सीरीज में, तो ये फोर हो जाएंगे। अब फोर और टू को फिर से अपन को ये इस पैरेलल में सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा। अब लास्ट में देख रहे हो आप, ये तीनों रेजिस्टेंस क्या हो गए, सीरीज में हो गए, तो सीरीज में जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी। तो आप देख सकते हो कितना ईजी है ये चित्र के द्वारा सॉल्व करना। एक चित्र बाई चित्र हम जो है इसको एक एक रेजिस्टेंस को सॉल्व करके इसने स्टेपों में लिखते हैं तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से सॉल्व हो जाता है। तो आई।